हाई, गीताशा गाइडलेंग्स यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है आज मैं अन बॉक्सिंग और रिव्यू करने वाली हूँ आईवी बॉक्स सिगनीचर सीरीज ये नॉन स्टिक कुक वेर है दीप कड़ाई और इसके साथ हमें एक स्टेंलिस स्टील की लिड भी मली है इसके साथ हम एक और आसान मज़ेदार टेस्टी स्नैक रेसिपी सीखेंगे ये इजी रेसिपी स्ट्रीट फूट सीखने के लिए प्लीज वीडियो आखिर तक देखे और ये रेसिपी का नाम है वेज पनीर मसाला मोमोस आप देख सकते हो ये प्रडाक मुझे बहुत अच्छी पाकिंग के साथ मिला है जिन लोगों ने चानल सब्सक्राइब किया है उनका दल से शुक्रिया और जिनोंने नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब करें बेल बटन प्रेस करें आगे के नोटिफिकेशन के लिए अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक, शेर, कमेंट जरूर करें इस प्रडाक को हम उपन करते हैं इसमें हमें 12 मांस की वारंटी भी मिली है इसका MRPA 1,050 रुपीज मैंने ये प्रडाक Amazon से पॉर्चेस किया है मुझे बहुत अच्छी डील मिली है अगर आपको ये पॉर्चेस करना है तो इसकी बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी ये प्रडाक प्रीमियम कॉलिटी का है जैसे आप देख सकते हो इसकी ये लिंड मिली है साथ में और इसका फिनिश बहुत ही बढ़िया है मुझे ये प्रडाक बहुत अच्छा लगा है मैं सजेस्ट करूंगी आप ज़रूर इसे पोचेस करें इस कडाई का हैंडल स्टोडी है इसमें हम बिर्यानी, सबजी और बहुत कुछ कुप कर सकते हैं परफेक्ट मुमोज बनाना बचो का खेल है यूनीक रेसिपी सीखेंगे को एक सिंपल तरीका स्टेप बर स्टेप हम बनाएंगे ये इनहेरिटेड ट्रडिशनल इंडियन डेलिकसी नेपाल, टिबिट, भुतान की पॉपिलर कुजीन है ये एक टाइप का साउथ एशिन डंपलिंग है जिसमें काउंटलस वेज और नॉनवेज स्टफिंग्स पॉसिबल है ये आईवी बॉक्स की डीप कडाई में हम बनाने वाले हैं मुमोस की स्टफिंग और आज हम बनाएंगे वेज पनीर मसाला कडाई में कुकिंग ओयल डालेंगे और इसे हम गरम करेंगे इसमें हम डालेंगे बारिक कटे हुए प्यास इसे सौट करें इस स्टफिंग में जो भी वेजेटिबल्स हम एड़ करेंगे पेस्ट जो है जिंजर, घालिक और ग्रीन चलीस का इसमें हम मिलाएंगे बारिक कटा हुआ कैपसिकम और कैबिच आप इसमें गरम मसाला डाल सकते हो अगर आपको इंडिन फ्लेवर चाहिए तो लेकिन मुझे इंडिन फ्लेवर नहीं चाहिए इसलिए मैं इसमें सेजवान चटनी डाल रहे हूँ इसमें हम डालेंगे नमक स्वात के अनुसार और थुड़े शक्कर भी डालेंगे और अच्छे से इसे हम मिलाएंगे मुमोस में सबजेओं को ओवर कुक नहीं करते हैं यानि की जादा नहीं पकाते बस दो मिनिट के लिए आपको इसे हाई फ्लेम पर पकाना है इसमें अब हम एड़ करेंगे वाइट विनेगर और सोया सोस इसके अलावा इसमें हम थोड़ा काला नमक भी डालेंगे और अड़ करेंगे चिली सॉस चॉप्ट पनीर अड़ करेंगे अच्छे से इसे मिलाएंगे और इसमें मसाले हम अड़ करते हैं चट पटा बनाने के लिए Optional है इसमें हम red chili powder, carrots और spring onions भी add कर सकते हैं हमारा stuffing ready हो गया है मसाला थंडा होने पर stuff करेंगे Wheat flour use किया है मैंने Optional है मैदे का आटा भी ले सकते हो Dough soft होना चाहिए इसे हम momos का outer cover बनाएंगे Dough से small balls को thin पूरी के तरह roll करेंगे जिससे खाने में अच्छा और मज़िदार भी बनेगा बीच में stuff करेंगे किनारी पर पानी लगाएंगे चिपकाने और tight seal यानि की lock करने के लिए Momos की sheet की किनारी को पकड़ें Fold technique जैसे pleat करें यानि समेटे मोदक की design की तरह साथ में आने पर join करे edges और pack होने पर extra dough को हम निकालेंगे और press करेंगे ताकि ये नहीं खुले Momos हमारे अभी थोड़ी ही देर में ready हो जाएंगे steam करने के लिए इसे हम stand में डालेंगे जिसे हमने already grease किया हुआ है पंदरा से बीस मिनट तक पकाएं हाइ फ्लेम पर इटली मेकर, कुकर या steamer में आप इसे इटली के stand से निकाले और गरम-गरम serve करें बहुत सुन्दर लग रहे हमारे healthy wheat mumos और इसे हम serve करेंगे तिखी सेजवान चटनी के साथ आप ज़रूर इसे try करें और comment करना ना भूले हम फिर मिलेंगे हमारे next वीडियो में तब तक के लिए bye take care